namo buddhay, जय भीम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मिथिलेश और आपने देखना शुरू कर चुके हैं MG Vlogs। दोस्तों आज है कार्तिक पूर्णिमा। बाकी पूर्णिमा की तरह कार्तिक पूर्णिमा का भी buddhism में बहुत महत्व है। आज के दिन हम सब लोगों ने सुबह उठकर हमारे घर के आसपास के बुद्ध विहार जाना चाहिए। जिसे पॉसिबल नहीं है उन्होंने घर में ही बुद्ध वंदना करनी चाहिए, या हो सके तो समय निकाल कर भंते जी को बुलाकर paritran path घर पर करना चाहिए। आज मैं आपको बताऊंगा कि buddhism में कार्तिक पूर्णिमा का क्या महत्व है। ऐसी तीन महत्वपूर्ण घटनाएं आपको बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये पता नहीं है। तो अगर आपको भी पता नहीं है तो वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखना, बीच में स्किप बिल्कुल मत करना। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों। दोस्तों पहली घटना यह है कि धम्म सेनापति भंते सारिपुत्र परिनिर्वाण दिवस, मतलब पाली साहित्य में चौरासी हज़ार देशनाएँ संग्रहित है, जिनमें बयासी हज़ार सम्यक संबुद्ध की है और दो हज़ार भंते सारिपुत्र एवं भंते महामोगलान की है। भंते सारिपुत्र भगवान बुद्ध के शिष्यों में प्रमुख थे और उन्हें भगवान ने धम्म सेनापति कहा था। जब वे बोलते थे तो लगता था कि सिंहनाद हो रहा है। महायान में तो भगवान बुद्ध की अभिप्रायिक देशनाओं का व्याख्यान भंते सारिपुत्र से ही कराया गया है। ऐसे महान सपूत को भला कितने दिनों तक भारत भुला सकता था। मगध ने अपने माटी के उस लाल को आज़ादी के सात दशक बाद याद किया है। देर आए दुरुस्त आए की पहल पर बिहार सरकार ने भंते सारिपुत्र के महत्व को स्वीकार करते हुए वर्ष 2012 में उनके महापरिनिर्वाण दिवस अर्थात कार्तिक पूर्णिमा को सारिपुत्र दिवस घोषित किया था। दूसरी घटना देवान पिय पियदसी सम्राट अशोक का परिनिर्वाण दिवस है कार्तिक पूर्णिमा। विभिन्न पाली एवं संस्कृत स्रोतों से यह ज्ञात होता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही चक्रवर्ती सम्राट अशोक का निधन हुआ था। अंततः आज का दिन उनके स्मृति दिवस के रूप में याद किया जाता है। अपने जीवन के अंतिम क्षणों में सम्राट अशोक ने जब मगध का नेतृत्व अपने पौत्र सम्राट दशरथ के सुपुत्र कर दिया था, तब सम्राट अशोक के पास जो कुछ भी निजी संपत्ति थी उससे प्रतिदिन भिक्खु संघ को दान दिया करते थे। ऐसा उल्लेख मिलता है कि उन्होंने अपने भोजन के बर्तन तक दान में दे दिए थे और कार्तिक मास की एकादशी के दिन उन्होंने आधे आंवले का दान दिया, जो उनका अंतिम दान माना जाता है। इसी वजह से आंवला एकादशी के रूप में भारत में कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी स्मृत की जाती है। एकादशी के कुछ दिन बाद ही कार्तिक मास की पूर्णिमा के दिन वे पंचतत्वों में विलीन हो गए। यदि इन सब चीज़ों को माने तो ऐसा जनसामान्य में प्रचलित है कि दाह संस्कार के दौरान सम्राट अशोक का शरीर सात दिन और रातों तक जलता रहा। उत्तर विहार कथा के अनुसार सम्राट अशोक की अस्थियों पर सारनाथ में धम्म राजिक स्तूप का निर्माण करवाया गया, जहां सम्यक संबुद्ध के धम्मचक्र प्रवर्तन किया गया था। तीसरी महत्वपूर्ण घटना है कठिन चीवरदान।
सावन या श्रावण, भादो या भाद्रपद और कार या अश्विन, ये तीन माह वर्षावास के होते हैं, जिसमें बिना किसी आपातकाल के भिक्खु भिक्खुनिया का यात्रा करना विनय के नियमों के अनुसार निषिद्ध है। उन्हें एक स्थान पर रहकर साधना करनी होती है और बौद्ध शास्त्रों का अध्ययन करना होता है। एक तरह से पूरी साल की तैयारी का समय वर्षा का ये मौसम होता है। इस वर्षावास का आरंभ आषाढ़ मास की पूर्णिमा से होता है और समापन अश्विन पूर्णिमा के दिन होता है। अश्विन पूर्णिमा से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक कठिन चीवरदान के समारोह होते हैं, जिनमें उपासक उपासिकाओं विभिन्न महाविहारों में जाकर दान करते हैं। आओ कार्तिक मास पूर्णिमा पर आज भिक्खु सारिपुत्र और सम्राट अशोक को याद करें और जन सामान्य के उद्धार के लिए समर्पण और स्नेह उनसे सीखे। ऐसी बहुविधि पावन कार्तिक पूर्णिमा की आप सभी को कोटिश मंगल कामनाएं। दोस्तों दोस्तों काफ़ी पढ़ाई करके, दोस्तों काफ़ी अभ्यास करके मैंने ये तीन घटनाएं कार्तिक पूर्णिमा के दिन की आपके लिए आपके सामने लेकर आया हूँ। कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि आपके जो कलीग्स है, आपके जो फ्रेंड सर्कल है, आपके जो रिश्तेदार है, माँ बाप भाई बहन, इन्हें सब पता चले कि आज कार्तिक पूर्णिमा का महत्व क्या है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को दोस्तों namo buddhay, जय भीम।